स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तीन सौ इकसठवां क्वेश्चन से यहाँ पर अपन स्टार्ट करते हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आज का अपने यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है यहाँ पर ये देख लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर आज का पहला क्वेश्चन पूछा गया, देवराज कृत छायावाद का पतन किस वर्ष प्रकाशित हुई थी रचना, ये आपसे पूछा गया। 1948 में, 1940 में, 1950 में या 1960 में। देवराज की रचना मानी जाती है छायावाद का पतन, ये किस वर्ष प्रकाशित हुई थी ये बताना है। इकसठवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और इकसठ में आप सभी का सही आंसर है 1948 में। विकल्प नंबर ए आपका यहाँ पर सही आंसर है। हिंदी के विकास में अपभ्रंश का योग के लेखक कौन माने जाते हैं? नामवर सिंह है, श्याम सुंदर दास हैं, नगेंद्र हैं, दिनकर हैं। बासठ में आप सभी के लिए चयन करना है। हिंदी के विकास में अपभ्रंश का योग के लेखक कौन माने जाते हैं? क्वेश्चन नंबर बासठ यहाँ पर दिया गया है और बासठ में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। विकल्प नंबर यहाँ पर एक सही आंसर है नामवर सिंह है। नामवर सिंह की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। शब्द और स्मृति किसकी रचना मानी जाती है? तिरसठवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। और जिनके लिए भी हिंदी साहित्य की तीन हजार प्रश्न की पीडीएफ जिनके लिए भी चाहिए हो तो वह संपर्क कर सकते हैं। तीन हजार प्रश्न की पीडीएफ है और इस पीडीएफ में जो पीडीएफ है वह मात्र आपकी एक सौ पचास रुपये में अभी उपलब्ध है। एक सौ पचास रुपये में आप इस पीडीएफ को जो है परचेस कर सकते हैं। नंबर स्क्रीन पर चल रहा है, संपर्क कर लें सभी लोग जिनके लिए भी चाहिए हो। शब्द और स्मृति किसकी कृति मानी जाती है? तो आप सभी का यहाँ पर तिरसठ में सही आंसर आ रहा है निर्मल वर्मा। निर्मल वर्मा विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। छायावाद की प्रासंगिकता के लेखक कौन माने जाते हैं? चौसठ में आप सभी के लिए चयन करना है। चौसठ में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? नंद दुलारे वाजपेयी हैं, प्रेमचंद हैं, रमेश चंद्र साय हैं, प्रसाद हैं। चौसठ में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? छायावाद की प्रासंगिकता के लेखक बताने कौन माने जाते हैं। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर सी यानी कि रमेश चंद्र शाह माने जाते हैं इसके लेखक। सी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है रमेश चंद्र शाह, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, आधुनिकता के पहलू के लेखक कौन माने जाते हैं? पैंसठवां क्वेश्चन है, आधुनिकता के पहलू जगदीश गुप्त हैं, लक्ष्मीकांत वर्मा हैं, विपिन कुमार अग्रवाल हैं, अशोक वाजपेयी हैं।
क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर तीन सौ पैंसठ पूछा गया है और तीन सौ पैंसठ में आप सभी का यहाँ पर जूही रावत जी, छवि जी, नीतू जी और आप सभी का सही आंसर आ रहा है। पैंसठ में विकल्प नंबर तीन यानी कि विपिन कुमार अग्रवाल माने जाते हैं। सी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। सी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर पूछा गया छियासठ, कौन रसवादी आलोचक हैं? रसवादी आलोचक आपके लिए बताना है, अशोक वाजपेयी हैं, डॉक्टर नगेंद्र हैं, रामकुमार वर्मा हैं, अज्ञेय हैं। तीन सौ छियासठ में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। बताइए दीपक जी, नामवीर जी, तीन सौ छियासठ में आप सभी को बताना है रसवादी आलोचक बताना है कौन माने जाते हैं। और छियासठ में बताना है तो छियासठ का सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि डॉक्टर नगेंद्र। डॉक्टर नगेंद्र क्वेश्चन कई बार पूछा गया, रसवादी आलोचक के रूप में जाने जाते हैं। बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि कबीर किसकी आलोचनात्मक कृति है? ये आलोचनात्मक कृति मानी जाती है कबीर। हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, रामकुमार वर्मा या रघुवंश, किन की मानी जाती है? सड़सठ में आप सभी के लिए चयन करना है। सड़सठ का क्या होगा सही आंसर बताइए। कबीर किसकी आलोचनात्मक कृति मानी जाती है? सड़सठ में चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर विकल्प नंबर एक सही आंसर है महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी जिन्होंने विकल्प नंबर एक बताया है उनका यहाँ पर कुमुद जी सही आंसर है। मेधा जी अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर, यहाँ पर दिया गया है, क्या पूछा गया है, किस आलोचक को सौष्ठववादी सौंदर्यवादी आलोचक कहा जाता है? अड़सठ में बताना है, नंद दुलारे वाजपेयी को या फिर नगेंद्र को, नामवर सिंह को, हजारी प्रसाद द्विवेदी को। यहाँ पर आप सभी से ये पूछा गया है किस आलोचक को सौष्ठववादी सौंदर्यवादी आलोचक कहा जाता है? तो अड़सठ में यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक यानी कि नंद दुलारे वाजपेयी को। नंद दुलारे वाजपेयी जो आलोचक हैं इनको सौष्ठववादी और सौंदर्यवादी आलोचक के रूप में जाना जाता है, कहा जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया आप सभी से उनहत्तरवां क्वेश्चन है, डॉक्टर नगेंद्र की आलोचनात्मक कृति नहीं है, कौन सी नहीं? रीति काव्य की भूमिका, सिद्धांत और अध्ययन, देव और उनकी कविता या विचार और अनुभूति। तीन सौ उनहत्तर में आप सभी लोग बताइएगा कि डॉक्टर नगेंद्र, नगेंद्र जो है इनकी आलोचनात्मक कृति नहीं बताना है, कौन सी नहीं है।
उनहत्तर में सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। सिद्धांत और अध्ययन, बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। सिद्धांत और अध्ययन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आप सभी से पूछा है कि मार्क्सवादी आलोचक कौन नहीं है, नहीं बताना है, चयन करिएगा क्या होगा सही आंसर। अज्ञेय, प्रकाश चंद्र गुप्त, रामविलास शर्मा, शिवदान सिंह चौहान। तो सत्तरवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और सत्तर में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? मार्क्सवादी आलोचक नहीं है, कौन नहीं है बताना है। तो सत्तर में सही आंसर है अज्ञेय। अज्ञेय जो है ये मार्क्सवादी आलोचक नहीं माने जाते हैं। सी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर प्रकाश चंद्र गुप्त, रामविलास शर्मा और शिवदान सिंह चौहान मार्क्सवादी आलोचक के रूप में जाने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर इकहत्तर पूछा गया है कि हिंदी साहित्य की जनवादी परंपरा की रचयिता कौन माने जाते हैं, बताइएगा। शिवदान सिंह चौहान है, प्रकाश चंद्र गुप्त हैं, रामविलास शर्मा है या डॉक्टर नगेंद्र हैं। इकहत्तर में बताना है हिंदी साहित्य की जनवादी परंपरा की रचयिता कौन माने जाते हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और सही आंसर होगा यहाँ पर बी वाला विकल्प, प्रकाश चंद्र गुप्त आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। जिन्होंने विकल्प नंबर दो चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, देखिएगा इकहत्तरवा क्वेश्चन है, आस्था और सौंदर्य के लेखक कौन माने जाते हैं? इकहत्तर में चयन करना है। रामविलास शर्मा है, रामदरस मिश्र है, रामदहन मिश्र है या फिर प्रकाश चंद्र गुप्त हैं। बहत्तरवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, बहत्तर में बताना है आस्था और सौंदर्य के लेखक कौन माने जाते हैं। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि इसके रचनाकार माने जाते हैं कौन, रामविलास शर्मा। बहत्तर में विकल्प नंबर एक वाला जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा, रामविलास शर्मा, जिन्होंने भी चयन किया है सही आंसर है। इन्हीं की रचना मानी जाती है आस्था और सौंदर्य। विकल्प नंबर ए वाला आपका सही आंसर होगा। साहित्य संतरण के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तिहत्तरवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। अज्ञेय हैं, जैनेन्द्र हैं, नगेंद्र हैं, ईलाचंद जोशी हैं, कौन है? साहित्य संतरण के रचनाकार कौन माने जाते हैं? क्वेश्चन नंबर तिहत्तर में आप सभी का सही आंसर क्या होगा ये बताना है। तो तिहत्तर में आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि ईलाचंद जोशी। ईलाचंद जोशी विकल्प नंबर डी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। ईलाचंद जोशी आप सभी का सही आंसर है। इन्हीं की रचना मानी जाती है साहित्य संतरण। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपसे पूछा गया है, चौहत्तरवा क्वेश्चन है, नई कविता का आत्मसंघर्ष के लेखक कौन माने जाते हैं? गिरजा कुमार माथुर हैं, धर्मवीर भारती हैं, मुक्ति बोध हैं, रांगेय राघव हैं।
तीन सौ चौहत्तरवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, नई कविता का आत्मसंघर्ष के लेखक कौन माने जाते हैं? बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। नई कविता का आत्मसंघर्ष ये मुक्तिबोध की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर आप सभी का सी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। मुक्तिबोध आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। रमेश जी, रीता जी, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा। हिंदी नाटक को रोमांस के कटघरे से निकालकर किसी सीमा तक आधुनिक भावबोध के साथ जोड़ा है। किन्होंने? अश्क ने, प्रसाद ने, भारतेंदु जी ने, भुवनेश्वर ने। 375 में यहाँ पर बताना है। 375 का सही आंसर पंकज जी, रमा जी, क्या होगा सही आंसर? हिंदी नाटक को रोमांस के कटघरे से निकालकर किसी सीमा तक आधुनिक भावबोध से, भावबोध के साथ जोड़ा है। 75 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है अश्क ने। अश्क आप सभी का यहाँ पर सही आंसर, उपेंद्रनाथ अश्क ये वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, अश्क का जय पराजय किस वर्ष प्रकाशित हुआ था? ये छिहत्तरवा क्वेश्चन है। नीलम जी बिल्कुल बताइए छिहत्तर में क्या होगा सही आंसर? तो अश्क का जय पराजय बताना है, ये किस वर्ष प्रकाशित हुआ था? 1940 में, 1932 में, 1935 में, 1937 में। तीन सौ छिहत्तरवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और छिहत्तर में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर डी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है, यानी कि उन्नीस सौ सैंतीस। उन्नीस सौ सैंतीस यहाँ पर सही आंसर है। अश्क का जय पराजय किस वर्ष से प्रकाशित हुई थी ये रचना? तो उन्नीस सौ सैंतीस यहाँ पर रमेश जी बहुत बढ़िया सही आंसर चयन किया है, कटराज एमपी जी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, अश्क की सर्वाधिक प्रौढ़ कृति मानी जाती है, कौन सी मानी जाती है? जय पराजय है, अंजो दीदी है, कैंप है, उड़ान है। सतहत्तरवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, सतहत्तर में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर बताइए। अश्क जी की सर्वाधिक प्रौढ़ कृति कौन सी मानी जाती है ये बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और सतहत्तर में सही आंसर आ रहा है अंजू दीदी। अपन ने याद किया ना, अंजू दीदी अश्क बारह, तो ये अश्क से उपेंद्रनाथ अश्क की रचना मानी जाती है अंजू दीदी। किनकी? उपेंद्रनाथ अश्क की रचना मानी जाती है अंजू दीदी। यहाँ पर आपके लिए बताना है निम्नलिखित यहाँ पर नाटक दिए गए हैं कि रचनाकार आप सभी के लिए चयन करना है। जैसे अठहत्तर में पूछा है कोणार्क नाटक किनका माना जाता है? अश्क जी का है, मोहन राकेश, विष्णु प्रभाकर, जगदीश चंद्र माथुर। ये अब यहाँ पर आपके जो है सरल क्वेश्चन सभी से बन जाएंगे। अठहत्तर में बताइएगा क्या होगा सही आंसर।
कोणार्क नाटक बताना है, इसके लेखक बताना है कौन माने जाते हैं। अठहत्तर में चयन करना है पूर्णिमा जी, मुस्कान जी, तो आप सभी का सही आंसर है जगदीश चंद्र माथुर। आपका डी वाला विकल्प जो है वह यहाँ पर सही आंसर है, जगदीश चंद्र माथुर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, छठा बेटा के रचनाकार कौन माने जाते हैं? भुवनेश्वर है, धर्मवीर भारती हैं, या फिर अस्के हैं, अज्ञेय हैं। उन्यासी में सही आंसर बताइएगा क्या होगा सही आंसर। उन्यासी में छठा बेटा के रचनाकार कौन माने जाते हैं ये पूछा गया है। तो उन्यासी में अपन याद किया था कि छठा बेटा अस्क बारा है, अस्क से उपेंद्रनाथ अस्क आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। उपेंद्रनाथ अस्क जी की रचना मानी जाती है छठा बेटा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर अस्सीवा क्वेश्चन है, यहाँ पर पहला राजा बताना है, पहला राजा के रचनाकार कौन माने जाते हैं? लक्ष्मी नारायण लाल हैं, जगदीश चंद्र माथुर हैं, धर्मवीर भारती हैं, मोहन राकेश हैं। अस्सी में चयन करना है तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। कम लोग जुड़े हैं, जल्दी से एक बार शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लें। रोज आपके लिए क्लास लाई जाती है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर करवाए जाते हैं और यहाँ पर आप सभी का सही आंसर आ रहा है। पहला राजा जो है जगदीश चंद्र माथुर की रचना मानी जाती है। पहला राजा, जो भी पहले राजा बनता है तो वह जगदीश के पास जाता है, जगदीश, तो जगदीश से जगदीश चंद्र माथुर यहाँ पर सही आंसर होगा। लहरों के राजहंस इक्यासीवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, किनकी रचना मानी जाती है? मोहन राकेश, धर्मवीर भारती, या फिर पंत, या फिर हरि कृष्ण प्रेमी। बताइए लहरों के राजहंस के रचनाकार कौन माने जाते हैं? इक्यासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और इक्यासी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि ये रचना मानी जाती है मोहन राकेश की। मोहन राकेश विकल्प नंबर ए वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। लहरों की राजहंस के रचनाकार मोहन राकेश माने जाते हैं। तीन आंखों वाली मछली के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइएगा? ज्ञानदेव अग्निहोत्री है, या फिर उदय शंकर भट्ट हैं, हरिकृष्ण प्रेमी है, लक्ष्मी नारायण लाल हैं। बयासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, तीन आंखों वाली मछली। बयासी में चयन करना है तो बयासी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। तीन आंखों वाली मछली के लेखक बताने, रचनाकार बताने किन की रचना मानी जाती है ये, तो विकल्प नंबर डी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, डॉक्टर लक्ष्मी नारायण आप सभी का यहाँ पर सही आंसर, डॉक्टर लक्ष्मी नारायण लाल होगा सही आंसर, डी वाला विकल्प। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, शारदिया के रचनाकार कौन माने जाते हैं? भुवनेश्वर हैं, या फिर चतुरसेन शास्त्री हैं, जगदीश चंद्र माथुर हैं, भुवनेश्वर हैं। क्वेश्चन यहाँ पर देखिए भुवनेश्वर, भुवनेश्वर यहाँ पर डबल हो गए तो इस विकल्प को यहाँ पर काट देते हैं। शारदिया के रचनाकार बताना है। तिरासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, और तिरासी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी वाला, यानी कि दीपक जी यहाँ पर जगदीश चंद्र माथुर यहाँ पर सही आंसर है। जगदीश चंद्र माथुर जिन्होंने भी बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। शारदिया के रचनाकार माने जाते हैं जगदीश चंद्र माथुर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, प्रतिशोध के रचनाकार कौन है? रामनरेश त्रिपाठी है, हरिकृष्ण प्रेमी है, गिरजा कुमार माथुर है, रामकुमार वर्मा है। प्रतिशोध के रचनाकार बताना है, बताइएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। चौरासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। चौरासी में आप सभी के लिए चयन करना है। तो चौरासी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और बी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है प्रतिशोध। विकल्प नंबर आपका बी जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर दो यहाँ पर सही आंसर है। <coughs> अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, ऑनरेरी मजिस्ट्रेट के रचनाकार कौन माने जाते हैं? पचासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया, सुदर्शन है, हरिकृष्ण प्रेमी है, भुवनेश्वर है, अज्ञेय है, किनकी रचना मानी जाती है? ई पचासी में चयन करना है, बताइएगा पचासी का सही आंसर क्या होगा? सही आंसर ऑनरेरी मजिस्ट्रेट के रचनाकार कौन मानी जाती हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा पचासी में कि ऑनरेरी मजिस्ट्रेट के दर्शन हो गए, दर्शन से सुदर्शन, सुदर्शन जी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। राक्षस का मंदिर ये आपको बताने किन की रचना है? गोविंद बल्लभ पंत की रचना है, लक्ष्मी नारायण मिश्र की रचना है, सुदर्शन, रांगे राघव किन की रचना मानी जाती है? छियासी में चयन करना है, बताइए। छियासी में सभी लोग बताएँगे राक्षस का मंदिर के रचनाकार कौन माने जाते हैं। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है राक्षस का मंदिर के रचनाकार माने जाते हैं कौन? विकल्प नंबर दो सही आंसर है लक्ष्मी नारायण मिश्र। लक्ष्मी नारायण मिश्र आप सभी का यहाँ पर बी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, मादा कैक्टस के रचनाकार कौन माने जाते हैं? मादा कैक्टस रामचरित उपाध्याय की रचना है, किशोरीदास वाजपेयी की रचना है, निर्मल वर्मा या लक्ष्मी नारायण लाल की रचना है। सतासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, सतासी में आप सभी के लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? मादा कैक्टस के रचनाकार बताना है, तो आप सभी का यहाँ पर डी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है, लक्ष्मी नारायण लाल की रचना मानी जाती है, डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। उत्सर्ग के रचनाकार बताना है। क्वेश्चन नंबर अठासी यहाँ पर, ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है आपके, और बताइएगा क्या होगा सही आंसर। उत्सर्ग एक इनकी रचना है। भुवनेश्वर, मोहन राकेश, चतुरसेन शास्त्री, सुदर्शन। अठासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और अठासी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। उत्सर्ग जो है ये रचना मानी जाती है किनकी? विकल्प नंबर आप सभी का सी सही आंसर होगा, यानी कि ये मानी जाती है चतुरसेन शास्त्री जी की रचना। अठासी में विकल्प नंबर सी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, चतुरसेन शास्त्री। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है नवासीवा क्वेश्चन है, तांबे के कीड़े के रचनाकार कौन माने जाते हैं? नवासी में चयन करिएगा, भुवनेश्वर है, रामकुमार वर्मा है, गिरजा कुमार माथुर है, मोहन राकेश है। कौन माने जाते हैं? तांबे के कीड़े के रचनाकार चयन करना है। सभी के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है, तांबे के कीड़े। ये रचना किन की मानी जाती है ये पूछा गया है नवासी में, तो विकल्प नंबर आपका एक सही आंसर है भुवनेश्वर। भुवनेश्वर की ये रचना मानी जाती है तांबे के कीड़े, विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर <coughs> सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर नब्बे पूछा गया, टूटते परिवेश। टूटते परिवेश के रचनाकार उपेंद्र नाथ अश्क हैं, विष्णु प्रभाकर हैं, वियोगी हरि हैं या फिर मन्नू भंडारी हैं। नब्बे में आप सभी को चयन करना है, टूटते परिवेश क्या होगा सही आंसर चयन करिएगा। और आप सभी का यहाँ पर नब्बे में सही आंसर आ रहा है, टूटते परिवेश के रचनाकार माने जाते हैं कौन? तो विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, यानी कि आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर, विष्णु प्रभाकर। जो टूटते परिवेश हैं उनको जो है विष्णु जी जोड़ेंगे, तो विष्णु से विष्णु प्रभाकर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, शक विजय के रचनाकार बताना, 91 में आप सभी को चयन करना है। पृथ्वीनाथ शर्मा हैं, उदय शंकर भट्ट हैं, मोहन राकेश हैं, भुवनेश्वर हैं। क्वेश्चन नंबर तीन सौ इक्यानवे क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, शक विजय के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइए। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि ये रचना मानी जाती है किनकी, विकल्प नंबर बी सही आंसर है उदय शंकर भट्ट। बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, उदय शंकर भट्ट आप सभी का सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, पर्दा उठाओ पर्दा गिराओ की रचनाकार ये रचना किनकी मानी जाती है? और अश्क जी की रचना है, अज्ञेय की रचना है, धर्मवीर भारती या फिर विष्णु प्रभाकर। तीन सौ बानवे में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, बानवे का आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर।
पर्दा उठाओ पर्दा गिराओ ये रचना है, किन की रचना मानी जाती है बताइएगा। बानबे में चयन करना है तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर यहाँ पर एक सही आंसर है, अश्क जी की रचना मानी जाती है। उपेंद्रनाथ अश्क जिन्होंने भी ये वाला चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। आषाढ़ का एक दिन के रचनाकार कौन माने जाते हैं? आषाढ़ का एक दिन बताइए। जगदीश चंद्र माथुर की रचना है, मन्नू भंडारी, नरेश मेहता, मोहन राकेश। तीन सौ तिरानवे में चयन करना है, बताइए। तो यहाँ पर सही आंसर है कि आषाढ़ का एक दिन ये रचना मानी जाती है। तिरानवे में बताना है तो मोहन राकेश विकल्प नंबर डी वाला विकल्प जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। मोहन राकेश जिन्होंने भी चयन किया है विकल्प नंबर चार उनका यहाँ पर सही आंसर है। तीन एकांत के रचनाकार बताना है, तीन एकांत के रचनाकार कौन है? शंकर शेष है, मन्नू भंडारी हैं, निर्मल वर्मा है, अमृतलाल नागर हैं। तीन एकांत और तीन अपाहिज, ये रचना जो है थोड़ी सी सेम सेम है। तीन एकांत के रचनाकार पूछा गया है तो चौरानबे में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कि रचना तो मानी जाती है निर्मल वर्मा की। किनकी? निर्मल वर्मा। विकल्प नंबर सी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। तीन एकांत निर्मल वर्मा की रचना है। और तीन अपाहिज किनकी रचना है? तीन अपाहिज विपिन कुमार अग्रवाल की रचना है, हबीब तनवीर, शरद जोशी, अज्ञेय। पंचानबे में बताइए, पंचानबे में क्या होगा सही आंसर? चार विकल्प आपके दिए गए हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि तीन अपाहिज की रचना किन की मानी जाती है? तीन एकांत निर्मल वर्मा की रचना है और तीन अपाहिज जो है ये रचना मानी जाती है किनकी? विपिन कुमार अग्रवाल जी की। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, विपिन कुमार अग्रवाल यहाँ पर ए वाला जो है वह आप सभी का सही आंसर है। सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? छियानवेवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। नरेश मेहता है, धर्मवीर भारती है, सुरेंद्र वर्मा है, भीष्म साहनी है। छियानबे में सही आंसर चयन करिएगा। सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? अर्चना जी, रीमा जी, अंजलि जी। तो छियानबे में विकल्प नंबर तीन सही आंसर होगा, सी वाला सुरेंद्र वर्मा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर सी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, लिपस्टिक की मुस्कान के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तीन सौ संतानवे में बताइए, गंगा प्रसाद श्रीवास्तव हैं या फिर विष्णु प्रभाकर, निर्मल वर्मा, अज्ञेय, किन की रचना मानी जाती है? क्वेश्चन संतानवे यहाँ पर पूछा गया है।
और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? संजू जी, सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लेंगे, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। लाइक शेयर करते जाइए सभी लोग। ये क्वेश्चन आपके लिए रोज लाए जाते हैं इसी तरह के। लिपस्टिक की मुस्कान की रचनाकार पूछा है संतानवे में, तो विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? बी वाला विकल्प आपका सही आंसर है, विष्णु प्रभाकर। विष्णु प्रभाकर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, शंकुक की हत्या के रचनाकार कौन माने जाते हैं? नरेंद्र कोहली हैं या फिर वियोगी हरि हैं, भगवती चरण वर्मा हैं, प्रेमचंद हैं, किन की रचना मानी जाती है? क्वेश्चन नंबर अंठानबे में बताना है, बताइए। अंठानबे में चयन करना है तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। शंकुक की हत्या के रचनाकार कौन माने जाते हैं पूछा गया है, तो आप सभी का यहाँ पर विकल्प नंबर सही आंसर आ रहा है अंठानबे में एक सही आंसर होगा नरेंद्र कोहली, आप सभी का सही आंसर होगा। शंकुक की हत्या के रचनाकार कौन माने जाते हैं? नरेंद्र कोहली माने जाते हैं। शंभुक की हत्या होगा यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पर ये जो है बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आप सभी से यहाँ पर पूछा गया, राखी की लाज के रचनाकार कौन है? तीन सौ निन्यानबे में आप सभी के लिए बताना है। निन्यानबे में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? वृंदावन लाल वर्मा है, दशरथ ओझा है, अज्ञेय हैं, नरेश मेहता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पूछा गया है तीन सौ निन्यानबे और निन्यानबे में आप सभी को बताना है कि इनकी रचना मानी जाती है। शंभुक की हत्या होगा यहाँ पर, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। राखी की लाज की रचनाकार बताना है, तो विकल्प नंबर आप सभी का निन्यानबे में क्या होगा सही आंसर? वृंदावन लाल वर्मा। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। वृंदावन लाल वर्मा जो है उन्हीं की रचना मानी जाती है राखी की लाज। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, बिना दीवारों के घर, बिना दीवारों के घर के रचनाकार जगदीश चंद्र माथुर हैं, मन्नू भंडारी हैं, अज्ञेय हैं, अस्क हैं। चार सौवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, चार सौ में क्या होगा सही आंसर? विशाल जी चयन कीजिएगा, लवली ठाकुर जी। बिना दीवारों के घर के रचनाकार माने जाते हैं कौन? तो ये रचना मानी जाती है किनकी? विकल्प नंबर आप सभी का 400 में बी सही आंसर है, मन्नू भंडारी। बिना दीवारों के घर में मन्नू भंडारा कर रही हैं, बिना दीवारों के घर में मन्नू भंडारा कर रही हैं, तो मन्नू भंडारी आप सभी का यहाँ पर हो जाएगा। बिना दीवारों के घर इन्हीं की रचना मानी जाती है। यहाँ पर गीति नाट्य दिए गए, निम्नलिखित गीति नाट्यों की रचनाकार आप सभी के लिए बताना है। जैसे अंधायुग यहाँ पर दिया गया है, अंधायुग के रचनाकार माने जाते हैं सेठ गोविंद दास हैं, रामकुमार वर्मा हैं, दुष्यंत कुमार हैं, धर्मवीर भारती हैं।
401 में आप सभी को चयन करना है। बताइएगा अंश जी क्या होगा 401 में सही आंसर? अंधा युग। और इसको याद किया था अपन ने, हाँ, धर्म के बिना अंधा है युग। दीपक जी, धर्म के बिना अंधा युग है, धर्म से धर्मवीर भारती, अंधा युग तो अंधा युग इन्हीं की रचना मानी जाती है। गीति नाट्य माना जाता है धर्मवीर भारती का। सौवर्ण बताना इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? सिद्धनाथ कुमार हैं, दुष्यंत कुमार हैं, पंत हैं, गिरजा कुमार माथुर हैं। 402 में आप सभी लोग बताएंगे सौवर्ण के रचनाकार कौन माने जाते हैं। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का अनंत जी यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? सौवर्ण के रचनाकार बताना है, 402 में बताना है। तो 402 में यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि रचना मानी जाती है किनकी? पंत जी की रचना मानी जाती है। सुमित्रा नंदन पंत विकल्प नंबर 3 जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, कल्पांतर के रचनाकार कौन माने जाते हैं? कल्पांतर गिरजा कुमार माथुर हैं, सिद्धनाथ कुमार हैं, पंत हैं, अज्ञेय हैं। 403 में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। सुहानी जी क्या होगा 403 का सही आंसर? कल्पांतर के रचनाकार बताना, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सुनैना जी सही आंसर आ रहा है। एक, तीन में विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर एक सही आंसर होगा गिरजा कुमार माथुर। किन की रचना है? गिरजा कुमार माथुर की रचना मानी जाती है कल्पांतर। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है 404। 404 में बताने सृष्टि की सांझ के रचनाकार कौन माने जाते हैं? सृष्टि की सांझ एक इनकी रचना है रामकुमार वर्मा, सिद्धनाथ कुमार, दुष्यंत कुमार या फिर पंत जी की रचना है। किनकी रचना मानी जाती है बताइएगा सभी लोग। सृष्टि की सांझ के रचनाकार कौन माने जाते हैं? 404 में चयन करना है तो 404 में आप सभी का बी वाला विकल्प सही आंसर होगा। सिद्धनाथ कुमार जो है उन्हीं की रचना मानी जाती है सृष्टि की सांझ। विकल्प नंबर बी वाला यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पूछा है 405, स्नेह या स्वर्ग। स्नेह या स्वर्ग के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइएगा। सेठ गोविंद दास हैं, निर्मल वर्मा हैं, नरेश मेहता हैं, अज्ञेय हैं। क्वेश्चन आपका 405 यहाँ पर दिया गया है और 405 में सही आंसर आ रहा है। स्नेह या स्वर्ग के रचनाकार अंजलि जी कौन मानी जाती है पूछा गया है, तो बिल्कुल सही 405 में आप सभी का सही आंसर होगा। ये रचना सेठ गोविंद दास की मानी जाती है। 405 में विकल्प नंबर ए वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। सेठ गोविंद दास सही आंसर है।
एक कंठ विस्पाई के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइए। एक कंठ विस्पाई रचना मानी जाती है दुष्यंत कुमार की, सेठ गोविंद दास पंत या फिर निराला। क्वेश्चन नंबर छह यहाँ पर पूछा गया है, छह में बताना है क्या होगा आप सभी का सही आंसर। एक कंठ विस्पाई के रचनाकार चयन करना है। डॉक्टर नीता जी और पूर्णिमा जी, नीतू जी, आप सभी का सही आंसर होगा। ये दुष्यंत कुमार की रचना मानी जाती है एक कंठ विस्पाई। किन की रचना है? दुष्यंत कुमार। विकल्प नंबर ए वाला यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, रजत शिखर के रचनाकार बताना। यहाँ पर रचना दी गई रजत शिखर किन की रचना मानी जाती है? हरिकृष्ण प्रेमी की रचना है या फिर ये रचना मानी जाती है पंत गोविंद वल्लभ पंत या फिर मिलिंद। 407 में सही आंसर बताइए प्रवीण जी। 407 का सही आंसर होगा रजत शिखर जो रचना है किन की रचना मानी जाती है बताइए सभी लोग। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और साथ में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। ये मानी जाती है पंत जी की रचना। किन की रचना है? पंत। यहाँ पर सुमित्रा नंदन पंत जो है इन्हीं की रचना मानी जाती है रजत शिखर। बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। शिल्पी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? शिल्पी किन की रचना मानी जाती है? 802 में यहाँ पर सही आंसर चयन करना है। 802 में आप सभी का सही आंसर होगा। ये रचना है रामकुमार वर्मा, पंत, धनवीर भारती, जैनेन्द्र। तो आठ सौ सॉरी चार सौ आठ में बताना है, 408 में बताना है क्या होगा सही आंसर। 408 में शिल्पी रचना किनकी मानी जाती है? तो यहाँ पर भी आपका सुमित्रा नंदन पंत सही आंसर है। विकल्प नंबर बी वाला विकल्प जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। आधे अधूरे नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? आधे अधूरे नाटक अपन ने कई बार पढ़ा है, किनका है? अमृतलाल नागर, मन्नू भंडारी, मोहन राकेश, निर्मल वर्मा। 409 में यहाँ पर चयन करना है। 409 में यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? आधे अधूरे ये नाटक है और ये नाटक किनका माना जाता है ये चयन करना है। तो 9 में सही आंसर होगा मोहन राकेश। ये अपन ने कई बार पढ़ा है। मोहन राकेश जो है विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। मोहन राकेश के बिना आधे अधूरे हैं, तो मोहन राकेश और आधे अधूरे इन्हीं का नाटक माना जाता है। मोहन राकेश के किस नाटक में कालिदास, मोहन राकेश के किस नाटक में कालिदास की प्रणय कथा कही गई है वह आप सभी को नाटक बताना है। लहरों की राजहंस है, आधे अधूरे है, किसी में नहीं, या फिर यहाँ पर आपका जो अगला विकल्प है आषाढ़ का एक दिन। क्वेश्चन नंबर 410 है। 410 में बताना है मोहन राकेश के किस नाटक में कालिदास की प्रणय कथा कही गई है।
तो दस में यहाँ पर विकल्प नंबर चार सही आंसर होगा, आषाढ़ का एक दिन। आषाढ़ का एक दिन नाटक पूछा जाता, बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है कि आषाढ़ का एक दिन नाटक किनका है, तो मोहन राकेश का माना जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, कारवा नाट्य संकलन के रचयिता कौन माने जाते हैं? चार सौ आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, चार सौ ग्यारहवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, कारवा बताना है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? चयन कीजिएगा, भुवनेश्वर है या फिर सुरेंद्र वर्मा है, नेमीचंद्र जैन है या फिर यहाँ पर मोहन राकेश है। कारवा के बताना है तो आप सभी का सही आंसर है ग्यारहवा क्वेश्चन है और विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा मोहन राकेश। मोहन राकेश आप सभी का सही आंसर है, बिल्कुल सही। अंधा युग किस वर्ष प्रकाशित हुआ? अंधा युग बताना है, चार सौ बारहवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, उन्नीस सौ अंठावन में, उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ साठ में, उन्नीस सौ तिरसठ में, बारह में आप सभी को चयन करना है। चार सौ बारह का सही आंसर क्या होगा? अंधा युग किस वर्ष प्रकाशित हुआ ये बताना है। चार विकल्प आपके दिए गए हैं, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और बारह में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। इसका प्रकाशन माना जाता है क्या? अंधा युग, धर अंधा है युग, धर्म के बिना अंधा युग। उन्नीस सौ पचपन होगा सही आंसर। बी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उन्नीस सौ पचपन उनका सही आंसर है। कारवा में कौन सा नाटक संकलित नहीं है? नहीं पूछा गया है। चार सौ तेरह में आप सभी लोग चयन करिएगा। चारु चारुमित्रा है या फिर श्यामा प्रतिभा का विवाह है या फिर रोमांस रोमांच। तेरहवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, कारवा में कौन सा नाटक संकलित नहीं है? सोनिका जी और आविरल सोनी जी, सुरेंद्र जी, आप सभी का यहाँ पर क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। तेरहवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और तेरह में विकल्प नंबर ए वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। ये वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। चौदहवा क्वेश्चन है, द्रौपदी नाटक के रचयिता कौन माने जाते हैं? बताइए। विष्णु प्रभाकर हैं, मोहन राकेश हैं, सुरेंद्र वर्मा हैं, नरेंद्र कोहली हैं। चार सौ चौदह में आप सभी को चयन करना है। द्रौपदी नाटक के रचयिता कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है चार सौ चौदह में। विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर तीन सही आंसर है सुरेंद्र वर्मा। सुरेंद्र वर्मा की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर सी वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, महत्वपूर्ण रचना है। तौलिए नाटक के रचनाकार कौन है? अस्क है, मन्नू भंडारी है या फिर नरेश मेहता है या फिर यहाँ पर धर्मवीर भारती हैं। चार सौ पंद्रह में सही आंसर बताना है, तौलिए नाटक के रचनाकार कौन है?
तो यहाँ पर आप सभी का विकल्प नंबर एक होगा सही आंसर, यानी कि अस्क, उपेंद्र नाथ अस्क। अस्क जो है किससे आप जो है पहुंचते हैं तो तौलिए से, तौलिए से तौलिए जो है इन्हीं की रचना मानी जाती है अस्क की। अस्क यानी कि उपेंद्रनाथ अस्क आपका सही आंसर है। कौन सा नाटक अज्ञेय द्वारा विरचित है? अज्ञेय द्वारा विरचित नाटक आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है। सोलहवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्या होगा इसका सही आंसर बताइएगा, चयन करिएगा सभी लोग। चार विकल्प आपके दिए गए हैं। आपका आज का ये चैलेंज प्रश्न दिया गया है यहाँ पर, कौन सा नाटक अज्ञेय द्वारा विरचित है? तीन एकांत, नुक्कड़ पर या फिर उत्तर प्रियदर्शी, कोणार्क। आंसर कमेंट में सभी लोग सही आंसर चयन करेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। रोज आप सभी के लिए क्लास लाई जाती है, तो सभी लोग इसी तरह से जुड़े रहिएगा। वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दें। आप सभी को बता दें, हिंदी साहित्य में तीन हज़ार प्रश्नों की जो है हिंदी साहित्य के तीन हज़ार प्रश्नों की पीडीएफ है, जिनके लिए भी ये पीडीएफ चाहिए हो। देखिए इसमें तीन हज़ार प्रश्न है, ये यहाँ पर देखिए ये पीडीएफ है, इसमें तीन हज़ार सत्रह सौ प्रश्न ये, ये हैं यहाँ तक, और फिर सत्रह सौ के बाद तीन सौ प्रश्न आपके यहाँ पर भी दिए गए हैं। तो इस प्रकार जो है ये तीन हज़ार प्रश्नों की पीडीएफ है, जिनको भी चाहिए हो संपर्क कर सकते हैं। मात्र आपकी जो है एक सौ पचास रुपये की ये पीडीएफ है और अभी आप संपर्क कर लें, नंबर स्क्रीन पर चल रहा है। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली क्लास में। एक क्लास आपके लिए आठ में आठ बजे शाम को लाई जाती है हिंदी व्याकरण की, तो उसमें भी सभी लोगों के लिए जुड़ना है। आज के वीडियो में बस इतना ही। कुमुद जी, राजीव जी, हिंदुस्तानी जी और सुनैना जी, अनंत जी, भावना जी, राजीव जी, एम एस वर्मा जी, डॉक्टर नीता जी, सोहानी जी, नामवीर जी और विशाल जी, प्रवीण जी, लवली जी, पंकज जी, बिंदु जी, अर्चना जी, अनंत जी, दीपक जी, कल्पना जी, संजू जी और नीलम जी। और यहाँ पर सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सुनैना जी, नामवीर जी और अर्चना जी, रमेश जी, सभी को इसी तरह से जुड़े रहना है। आरती जी, बिंदु जी, दीपक जी, आविरल सोनी जी, अनंत जी, एम एस वर्मा जी, उमेश जी, कल, कमला जी, कुमुद जी, आज़ाद सिंह जी, प्रीति जी, सुरेंद्र जी, सोनिका जी, प्रमोद जी, अनंत जी, अनीता जी, राहुल जी, पूर्णिमा जी और बिंदु जी, भावना जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अंश जी, मिलते हैं अगली क्लास में। पंकज जी, दीपक जी, लवली जी, सभी को जय हिंद।